israel war का impact purely from the perspective of stock market आज के इस वीडियो में स्टार्टिंग में हम इसे डिस्कस करते हैं। मैं सिर्फ जो आपके दिमाग में क्वेश्चन चल सकते हैं इसराइल वॉर और stock market के ऊपर impact से रिलेटेड उसे आंसर करने की कोशिश कर रहा हूं। इसके अलावा मेरा यहां पे कोई भी बिल्कुल भी इंटेंशन नहीं है। पहला क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आना ही चाहिए, क्या ऐसी वॉर लाइक सिचुएशन इसराइल में पहले भी हुई है क्या? अगर हुई है तो उसका इंडियन stock market के ऊपर क्या और कितना impact हुआ था? पिछले 25 सालों में इतनी खराब सिचुएशन कभी नहीं हुई, पर फिर भी छोटे मोटे कंफ्यूजन 2012, 2014 एंड 2021 में हुए थे। उन तीनों सिचुएशन में इंडियन stock market या तो पॉजिटिव था जब ये कंप्लीट वॉर लाइक सिचुएशन खत्म हुई थी, कंफ्यूजन का स्टेट खत्म हुई थी, या तो इंडियन मार्केट पॉजिटिव था या फिर एकदम न्यूट्रल सा खड़ा हुआ हुआ था, मतलब उस कंप्लीट सिचुएशन का इंडियन मार्केट में impact नहीं हुआ था। पर this time genuinely it's different, जो सिचुएशन है वो कंप्लीट मैस हो चुका है, इसलिए हमें डिफरेंट पर्सपेक्टिव से इसे ट्रैक करना होगा। सेकंड, तो हमें यहां पे देखना क्या है, ट्रैक क्या करना है, क्या हमें सिर्फ पूरी की पूरी वॉर को ट्रैक करना है या फिर हमें क्या ट्रैक करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में stock market के पर्सपेक्टिव में। क्रूड के प्राइसेस के ऊपर क्या impact हो रहा है। अगर क्रूड का प्राइस कभी भी आपको दिख रहा है कि क्रूड के प्राइसेस में बहुत ज्यादा स्पाइक हो रहा है, स्पेशली अगर वो 100 के ऊपर जा रहा है, तो वो stock market के लिए नेगेटिव हो सकता है और वहां पे हमें जर्क stock market में मिलने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अभी तक Indian market, Asian market, world market ने बिल्कुल भी impact की तरह इसको नहीं लिया है और ज्यादा यहां पे हमें मेस नहीं दिख रहा है इस कंप्लीट सिचुएशन का। थर्ड, मेस हमें दिख कब सकता है? जब, ध्यान रखिएगा इस कॉम्बिनेशन को समझेगा, जब टाइम भी बढ़े इस वॉर का और सिचुएशन भी खराब हो। टाइम बढ़ने का मतलब तो सिंपल सा ये होता है कि ये वॉर की जो कंप्लीट सिचुएशन है, मेस है और कंप्लीट जो हम समझौता चाह रहे हैं कि हो जाए और बात खत्म हो जाए, ये अगले एक महीने में नहीं होती, मतलब टाइम बढ़ रहा है। टाइम बढ़ने के साथ साथ हमें ये सिचुएशन में बाकी सारी कंट्रीज भी इन्वॉल्व हो रही है और उनका impact भी आते जा रहा है, तब ये मेस बड़ा हो जाएगा। बड़ा हो सकता है, नहीं हो सकता, हमें नहीं पता। मैं तो जेन्युइनली चाहूंगा कि जेन्युइन सिचुएशन हमें मिल जाए और ऐसी सिचुएशन जो एक कंप्लीट वॉर की सिचुएशन है कभी भी होनी ही नहीं चाहिए। किसी भी तरीके से हम वॉर को डिफाइन कर ही नहीं सकते, वॉर को जस्टिफाई कर ही नहीं सकते। I am sure आप भी इसी बात से कनेक्ट करेंगे। सिचुएशन बढ़ेगी कैसे, एक एग्जांपल दे रहा हूं मैं, मैं ये कह नहीं रहा कि ये एकदम फैक्ट है, क्योंकि अभी तक जो मैं आपके सामने बात करने वाला हूं ये एक रूमर है जो न्यूज पे दिखाया जा रहा है या बात फैल रही है, तो उसे ही मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं। इजराइल ब्लेम कर रहा है इस कंप्लीट अटैक का जो इजराइल के ऊपर हुआ है ईरान पे, और ईरान का रफली सिक्स बिलियन डॉलर के आसपास का फंड्स फ्रोज कर रखा था यूएस ने। अभी रिसेंटली उस फ्रोजन फंड को रिलीज किया है। तो ये रूमर्स फैले जा रहे हैं कि जैसे ये फंड्स रिलीज हुआ उन्होंने इस कंप्लीट फंड को यूज कर लिया है इस अटैक के लिए, और यूएस के ऊपर भी एलिगेशन की बातें आ रही है जो हमारे सामने है। अगर ये प्रूव होती है या फिर यूएस भी या वर्ल्ड की बाकी कंट्रीज भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन्वॉल्व होके दो पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं कि भैया हम कह रहे हैं कि ए सही है, दूसरा कह रहा है कि बी सही है। वैसे हम सभी को पता है कि इस सिचुएशन में कौन सही है, बट स्टिल किसी भी डिप्लोमेसी के कारण वर्ल्ड में दो ओपिनियन हो जाती है और जिसके अराउंड एक वॉर लाइक सिचुएशन क्रिएट हो जाती है तो stock market में impact पड़ सकता है। पर अभी आज के दिन अगर हम ये समझे कि यहाँ पे इस कंप्लीट सिचुएशन या फिर जो अभी हमारे सामने कंप्लीट इंपैक्ट आ गया है, इसकी वजह से stock market में 10% या फिर उसके ऊपर का करेक्शन हो सकता है। मेरा personal understanding of stock market price action यह कहता है कि इस न्यूज के ऊपर 10% से ऊपर का इंपैक्ट मुझे नहीं होता हुआ लग रहा, पर्सनल माइंडसेट, पर्सनल स्टडी के अकॉर्डिंग। आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। और अगर इस कंप्लीट सिचुएशन के ऊपर आपके कुछ और भी क्वेश्चन है तो उसे कमेंट करिए। अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन हुआ जिसका डायरेक्ट stock market से इंपैक्ट हो रहा है या stock market में एक इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है, उसे मैं आंसर करने की कोशिश करूंगा। अब हम चलते हैं सीधा स्क्रीन के ऊपर और मार्केट को कल के पर्सपेक्टिव में डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। अभी भी general market trend up trend में है, पुट कॉल रेशियो वन के आसपास है जो कंफर्टेबल हो जाता है, ना ही ओवरबॉट है ना ही ओवरसोल्ड है। आज के दिन के मार्केट की बात करें तो 433 स्टॉक एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट में आज 1700 से ऊपर स्टॉक डिक्लाइन हुए, मतलब ब्रॉडर मार्केट आज के दिन बहुत वीक था। सेक्टर्स में सिर्फ डिफेंसिव सेक्टर यानी कि हेल्थ केयर पॉजिटिव था, आईटी और एफएमसीजी भी ओके ओके यहां पे हमें दिख रहे थे। इसके अलावा जितने भी सेक्टर्स है वो अच्छे खासे नेगेटिव थे। PSU bank, media, consumer durable और मेटल्स, जितने भी ग्रोथ रिलेटेड सेक्टर्स होते हैं वहां पे अच्छा खासा हमें करेक्शन देखने को मिला। नेक्स्ट अगर हम एफआईज और डीआईज के मूवमेंट की बात करें तो सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर को एफआईज ने 90 करोड़ की सेल करी थी, जिसके अगेंस्ट में डीआईज ने 783 करोड़ की परचेस करी थी, जो ओवरऑल मार्केट के लिए पॉजिटिव होता है क्योंकि मार्केट में डीआईज की तरफ से सपोर्ट रेगुलरली मिल रहा है। अब हम आ जाते हैं प्राइस एक्शन के ऊपर। कल एक ऐसा दिन हो सकता है जहां पे आपको दोनों साइड के मूवमेंट मिल जाए, इस चीज का ध्यान रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट लेवल अब आपके लिए हो जाते हैं ऊपर की साइड में 19,580 का लेवल और नीचे की साइड में 19,480 का लेवल। ये दोनों लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आज के कंप्लीट प्राइस एक्शन को देखते हुए कल के दिन का बायस नेगेटिव साइड का मेंटेन रहेगा, बिकॉज आज के दिन ये पहले डिप के बाद बाउंस बैक आना ऑलमोस्ट कंपलसरी था। I am very sure जितने भी मेंबर्स होंगे उस बात से कनेक्ट कर पाएंगे, क्योंकि उन्हें मैंने स्पेशली मैसेज डाल के बता दिया था कि एक पहले डिप में हमें ट्रेडिंग की, प्योर ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी स्टडी करने के लिए मिल सकती है। पर उसके बाद जिस तरीके से वापस से आज के गेन्स फेड आउट हुए हैं, कल का प्राइस एक्शन ओपनिंग में mindset at least negative side का रहेगा और जब तक मार्केट 19,580 को क्रॉस नहीं करता यहां पे हमारे लिए प्रेशर बन सकता है। नीचे के लेवल्स अगर मार्केट 19,480 को अंडरकट करता है तो नीचे के लेवल्स जैसे कि 19,350 और 19,280 हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम भी करेंगे और वो लेवल्स हमारे सामने ओपन भी हो जाएंगे, जिसका हमें ध्यान रखना होगा। अगर कल के दिन मार्केट में हमें पॉजिटिव प्राइस एक्शन को स्टडी करना है तो उसकी बेस्ट सिचुएशन ये होती है कि मार्केट की कल के दिन ओपनिंग हो 19,500 520 के आसपास, यहां पे थोड़ा सा टाइम व्यतीत करे और सीधा मार्केट ऊपर निकलने लग जाए, तो यही एक बेस्ट केस सिनेरियो होता है जहां पे मैं पर्सनली पॉजिटिव प्राइस एक्शन के ऊपर फोकस करूंगा।
कल एक ऐसा दिन भी हो सकता है जहां पे पहले हमें आधे घंटे में तो मूव मिल जाए, बाद में बीच में प्रीमियम ईटिंग का काम हो जाए और टुवर्ड्स the end specially दो बजे बाद वापस से एक डायरेक्शनल मूव मिल सकता है जिसके ऊपर हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो अगर हमें टेन ईएमए की स्ट्रैटेजी या फिर इनसाइड कैंडल की स्ट्रैटेजी को स्टडी करना है तो कल दो बजे के बाद एक अच्छा समय हो सकता है। ये मेरा पर्सनल आज के प्राइस एक्शन को स्टडी करते हुए माइंडसेट बन रहा है। इससे पहले कि मैं bank nifty के ऊपर जाऊं, अगर अभी तक आपने secret of money making batch 2.0 जो एकदम लेटेस्ट बैच है जिसमें मैं स्पेशल स्ट्रैटेजीज, चाहे इंट्राडे हो चाहे वो स्विंग investing ट्रेडिंग हो, सब कुछ वहां पे डिस्कस करता हूं। अगर आप उसका पार्ट बनना चाहते हैं तो 50% का फ्लैट डिस्काउंट चल रहा है। डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट को चेकआउट कर लीजिएगा। ये डिस्काउंट ऑफर जैसे ही हमारे नंबर फुल हो जाते हैं, जितने के लिए हमने ये डिस्काउंट ऑफर रखा है, बंद हो जाएगा। तो लगे यूजफुल तो पार्ट को चेकआउट कर सकते हो। bank nifty की बात करें तो bank nifty वीक रहेगा जब तक ये कंफ्यूजन खत्म नहीं होता। पर अगर मार्केट को स्ट्रेंथ दिखानी है और पॉजिटिव साइड में निकलना है तो bank nifty का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। आज के प्राइस एक्शन को देखते हुए यहां पे भी माइंडसेट नेगेटिव बना रहेगा जब तक 44,100 के लेवल क्रॉस होकर ऊपर की साइड सस्टेन नहीं होते। एक्चुअल तेजी बनेगी bank nifty में जब ये 44,300 को क्रॉस करेगा। आपको लग सकता है कि यार ये 300-400 पॉइंट के लिए हम क्यों ऐसा सोचे, हमें यहां पे ही पॉजिटिव हो जाना चाहिए। मैं क्या कहता हूं, जैसे ही आप थोड़ा सा कंफर्मेशन के साथ काम करते हैं स्पेशली ट्रेडिंग में, आपका सक्सेस का रेशियो बढ़ जाता है। ये जो एरिया है ये आपका कंफ्यूजन का एरिया है। जब कंफ्यूजन के एरिया में आप काम करेंगे आपके सक्सेस का रेशियो कम हो सकता है। इसीलिए आपको ध्यान रखना है, एक बार मार्केट में कभी भी 43,800 राउंड फिगर में नीचे की साइड कटता है तो 43,625 ध्यान रखिएगा, 43625 एंड 43450 ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट और इमीडिएट लेवल्स रहेंगे जिसके ऊपर ध्यान रहना चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। और अभी भी मैं कोई भी स्टॉक्स को डिस्कस नहीं कर रहा क्योंकि अभी के प्राइस एक्शन में स्टॉक में कोई एग्रेसिव काम करने से पहले मैं थोड़ा सा पेशेंटली वेट करने की कोशिश करूंगा। एक आधा दिन चाहे लग जाए पर थोड़ा सा सोच समझ के काम करना, स्पेशली इंट्राडे स्टॉक्स के लिए मैं यहां पे वेट कर जाऊंगा। Happy learning and I will see you very soon.